एपिसोड को शुरू करने से पहले भाई लोग मैं सिर्फ इतना ही बोलूँगा कि अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो चलिए ज़्यादा देरी ना करते हुए अपने एपिसोड को शुरू करते हैं। एपिसोड की स्टार्टिंग में ली क्विंगचेन कहती है कि मुझे उम्मीद है कि तुम लोग अपने मतभेदों को एक तरफ कर दोगे कुछ समय के लिए और इस एक्वेटिक बीस्ट से निपटने के लिए साथ में काम करोगे। और तो और उस टेन थाउजेंड फुट एक्वेटिक बीस्ट के पास थोड़ी सी इंटेलिजेंस भी है और इस वजह से वो बाकी के एक्वेटिक बीस्ट को कमांड दे पाता है और वो एक बारी जो अपीयर हो गया तो वो निश्चित रूप से घेरना शुरू कर देगा और वो हमारी सातों पीकों को निगल जाएगा। और इसी वजह से एक जैसे भाग्य को अवॉइड करने के खातिर हम इस कंक्लूजन पे आए हैं कि सातों पीकों को एक साथ काम करने की जरूरत है। और फिर कॉन्गशेंग कहता है कि हम मदद करने को तैयार हैं लेकिन हमारी भी कुछ कंडीशन है। और पहली यह है कि झा युआन तुरंत ही रिलीज करे सभी ट्रैप्ड स्वॉर्ड कॉमेट पीक के डिसिपल्स को। और दूसरी कंडीशन यह है कि जो उन्होंने जेनेसिस एसेंस को लिया है वो वापस करें और तो और एडिशनल कंपनसेशन भी प्रोवाइड करें। और फिर झा युआन हंसते हुए कहता है कि सीनियर ब्रदर कॉन्ग शेंग इस बेकार की बकवास को बंद करते हैं और इसके बजाय लड़ना वापस से शुरू करते हैं। और फिर झाओजू चिल्लाते हुए कहता है कि हम सभी यहाँ पे चूजन्स हैं और तुम जैसे किसी एक मामूली से चीफ डिसिपल को क्या हक है बीच में बोलने का। और झाओजू की ये बात सुन के झा युआन कहता है कि ऐसा है तो टुनटुन जाओ और उसको पीट के आओ। और टुनटुन को देख के ऐसा लगता है कि वो जैसे इसी पल का इंतजार कर रहा था। और टुनटुन को इतने गुस्से में देख के झाओजू की तगड़ी वाली फट जाती है और टुनटुन उसको अटैक करके उसको पीछे हटने को मजबूर कर देता है। और झाओ युआन की इस हरकत को देख के कॉन्ग शेंग चिल्लाता हुआ कहता है कि झाओ युआन, और इसके पीछे वाला बंदा कहता है कि जूनियर ब्रदर झाओ युआन रुक जाओ। और फिर झाओ युआन कहता है कि सीनियर ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, आप लोग सिर्फ टेन चूजन्स की पावर को इकट्ठा करना चाहते हैं ना, उस ten thousand feet aquatic beast से निपटने के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। याया और टुनटुन के पास पूरी क्षमता है इन दोनों को रिप्लेस करने की। और फिर ली क्विंगचेन कहती है कि दो और चूजन से हमारे जीतने के चांसेस इंप्रूव हो जाएंगे। और फिर झाओ युआन कहता है कि तो फिर मैं अपने सीनियर सिस्टर और सीनियर ब्रदर्स को परेशानी दे रहा हूँ कि वो सीनियर ब्रदर कॉन्गशेंग को सलाह दें कि एक बारी वो अच्छे से अपनी सिचुएशन को देखें। हम बचे हुए स्वॉर्ड कॉमेट पीक के डिसिपल्स को रिलीज कर सकते हैं, लेकिन बस हम इतना ही करेंगे। और मैं सिर्फ इतना ही कहूंगा कि इन्हें इस चीज के लिए खुद को ही दोष देना चाहिए। और झाओ युआन की इस बात को सुन के कॉन्गशेंग गुस्से से उसकी तरफ देखते हुए कहता है कि झाओ युआन। और तभी ली क्विंगचेन कहती है कि senior brother Kongsheng genesis resolver ceremony अभी खत्म नहीं हुआ है और खोए हुए जेनेसिस एसेंस को वापस से हंट किया जा सकता है और हमारी फाइव पीक्स आप लोगों को थोड़ा थोड़ा कंपनसेशन दे देगी, लेकिन इसकी भी एक कंडीशन है कि आप लोगों को अपना पूरा सपोर्ट देना होगा टेन थाउजेंड फीट एक्वेटिक बीस्ट से निपटने के लिए। और फिर ये कहता है कि सीनियर ब्रदर कॉन्ग शेंग ये चीज़ पहले ही हमारी तरफ से गुडविल को दर्शा रही है, और तो और अगर हम सभी लोग किसी तरीके से शॉर्ट कॉमेट पीक की वजह से एलिमिनेट हो गए तो मुझे डर है कि सभी पीक डायरेक्ट आप लोगों से नाराज होगी। और फिर कॉन्ग शेंग कहता है कि जूनियर ब्रदर ये क्या तुम मुझे धमकी दे रहे हो? और मैं भी निश्चित रूप से कह सकता हूँ कि सीनियर ब्रदर कॉन्ग शेंग भी इसके नतीजों को समझते हैं। और फिर ली क्विंगचन कहती है कि वैसे तो वो ten thousand feet aquatic beast काफ़ी ज़्यादा भयंकर है और हम शायद उसके साथ डील कर सकते हैं अगर हम लोग सभी एक साथ काम करें तो। जिसके बाद ली क्विंगचन एक नज़र चू क्विंग की तरफ देखती है और फिर वो गुस्से से मुंह फेरते हुए कहती है कि और मैं ये भी उम्मीद करती हूँ कि सीनियर ब्रदर चू क्विंग अपना पूरा हंड्रेड परसेंट देंगे। और फिर चू क्विंग एक्टिंग करते हुए कहता है कि जूनियर सिस्टर क्विंग चैन, मैं सरेआम कहता हूँ कि मैंने आज से पहले कभी भी किसी चीज़ में कमी नहीं छोड़ी है और मैं हमेशा अपनी सभी फाइट्स में अपना पूरा हंड्रेड परसेंट देता हूँ। और चू क्विंग की इस एक्टिंग को देख के ये तीनों अपना आड़ा टेढ़ा मुंह बनाने लगते हैं और कहते हैं कि आखिर तुम किसे बेवकूफ़ बनाने की कोशिश कर रहे हो। और चू क्विंग ये बात सुन के बच्चों की तरह चिल्लाते हुए कहता है कि क्या तुम लोगों को मुझ पे भरोसा नहीं है? और ये तीनों इसको इग्नोर मार के पलट जाते हैं और कहते हैं कि एक परसेंट भी नहीं। और फिर हमें बताया जाता है कि सातों पीकों के सभी डिसीपल कई सारे आइलैंड्स पे इकट्ठा हो जाते हैं जो कि जेनेसिस रिसोर्वर के सेंट्रल रीजन में स्थित थे। और फिर ली क्विंगचन एक मैप के ऊपर एक जगह को पॉइंट आउट करते हुए कहती है कि उस 10,000 फीट एक्वेटिक बीस्ट की अंडुलेशन इस लोकेशन से ओरिजिनेट हुई थी और उसकी अंडुलेशन स्ट्रॉन्ग होती ही जा रही है और अगर हमारा अनुमान सही है तो वो 10,000 फीट एक्वेटिक बीस्ट अब भी फॉर्मिंग के प्रोसेस में है और इस रफ्तार से उसे ज़्यादा से ज़्यादा दो दिन लगेंगे पूरी तरीके से फॉर्म होने में। और फिर झायुआन कहता है कि तो फिर हम क्या उसे पूरी तरीके से फॉर्म होने से पहले मार सकते हैं? और झायुआन की ये बात सुन के झाओजू से कहता है कि ना समझ और अकड़ू। और झायुआन भी इसका जवाब देते हुए हंसते हुए कहता है कि हे, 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 ये कह भी कौन रहा है जो पहले से ही अपने अपोनेंट से हार चुका है। और झायुआन की ये बात सुन के झाओजू को उस पर काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आने लगता है और तभी ली क्विंगचेन कहती है कि पहले से ही ज़्यादा समय नहीं बचा है और तो और वो रिसोर्वर की काफ़ी ज़्यादा गहराइयों में छिपा हुआ है, जबकि रिसोर्वर के अंदर जाना हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा थका देने वाला होगा, जिसकी वजह से गहराई में ज़्यादा समय तक रुकना नामुमकिन सा हो जाएगा। और अभी के हालातों को देख के हम सिर्फ इंतज़ार कर सकते हैं उस ten thousand foot aquatic beast के पूरी तरीके से फॉर्म होकर हम पे आक्रमण करने का।
जिसके बाद ये बंदा कहता है कि फिर हम अपनी पूरी पावर को एक साथ मिलाकर उससे बैटल करेंगे। और फिर कॉन्गशेंग कहता है कि मेरा एक सवाल है, अगर हमारे द्वारा उस 10,000 फीट एक्वेटिक बीस्ट को आखिर में ख़त्म कर दिया गया तो फिर हम कैसे उसके जेनेसिस एसेंस को अपने बीच में बांटेंगे? और कॉन्गशेंग के इस सवाल को सुन के सभी के होश उड़ जाते हैं, क्योंकि जो 10,000 फीट एक्वेटिक बीस्ट का जेनेसिस एसेंस होता है उससे किसी को भी हाईएस्ट लेवल का नाइन ड्रैगन बैप्टिज्म मिल सकता है, जिसे अभी तक एक बार भी नहीं देखा गया है। और इन शब्दों को सुनते ही उस भीड़ के अंदर तुरंत ही सन्नाटा सा छा जाता है और अब सभी की आंखों के अंदर इच्छाओं की आग जलती हुई दिख रही थी। और इस चीज को सुन के एक डिसिपल हैरानी से कहता है कि ये कितना अमेजिंग है। जिसके बाद ली क्विंग चैन कहती है कि जो कोई भी सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूट करेगा उसे जेनेसिस एसेंस का 50% मिलेगा एंजॉय करने को, जबकि बाकी के 50% को बैटल के अंदर पार्टिसिपेट करने वालों के बीच में शेयर किया जाएगा। और अब जब हम सभी ने इस चीज़ के लिए एग्री कर दिया है तो हम सभी लोग इसी प्लान को फॉलो करेंगे। जिसके बाद सेक्ट मास्टर कहते हैं कि ये जो बच्ची स्नो लोटस पीक की क्विंग चेन है, इसके पास काफ़ी अच्छी ग्रेट जनरल बनने की एबिलिटी है और मैं उम्मीद करता हूँ कि ये सभी बच्चे अच्छी तरीके से परफॉर्म करेंगे और डिसअपॉइंट नहीं करेंगे सेक्ट मास्टर की एक्सपेक्टेशंस को। और इसी के साथ फ्रेंड्स ये एपिसोड भी हमारा यहीं पे ख़त्म होता है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। Thank you.